Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, इस वीडियो के जरिए मैं आपको एक गुड न्यूज़ देने वाला हूं। गुड न्यूज़ ये है कि अब पीजी की सीटें mbbs की सीटों के बराबर हो जाएंगी। यानी आज की तारीख में mbbs की कुल एक लाख दो सौ छब्बीस सीटें हैं और पीजी की चौंसठ हजार सीट्स हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मंडाविया ने कहा है कि सरकार अगले चार साल में पीजी की सीटों को mbbs की सीटों के बराबर करने पर काम कर रही है। इससे हर mbbs पास आउट को पीजी करने का मौका मिल जाएगा। ये सभी mbbs करने वाले या फिर NEET UG व पीजी की तैयारी करने वाले सभी स्टूडेंट के लिए गुड न्यूज़ है, क्योंकि पहले mbbs करने के बाद आधे स्टूडेंट ही पीजी के लिए सेलेक्ट हो पाते थे और काफ़ी सारे स्टूडेंट को सीट्स कम होने के कारण डिजायर ब्रांच नहीं मिल पाती थी, उनको मजबूरन अदर ब्रांच में पीजी करना पड़ता था। मगर अभी हर एक ब्रांच में पीजी की सीटें इंक्रीज हो जाएंगी, जिससे हर स्टूडेंट को फायदा होगा। मैं आपको अपने पर्सनल व्यू बताऊं, मैं काफ़ी दिनों से ये सोच भी रहा था कि पीजी की सीट्स इंक्रीज होनी चाहिए ताकि हर mbbs को पीजी करने का मौका मिल सके, क्योंकि आजकल mbbs की वैल्यू को देखते हुए पीजी करना आवश्यक हो गया है। तो फाइनली ये चार साल में पीजी की सीट्स mbbs के इक्वल हो जाएंगी और इससे सभी स्टूडेंट को फायदा होगा। ये एक गुड न्यूज़ थी, मैंने सोचा ये आपके साथ भी शेयर करना चाहिए। तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि नीट और medical रिलेटेड हर एक इंफॉर्मेशन हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं। तो मिलेंगे नई अपडेट्स के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।